नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चंपई सोरेन ने राज्यपाल को सौंपा इस्तीफा, हेमंत सोरेन ने पेश किया सीएम बनने का दावा। चंपई सोरेन ने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। वहीं हेमंत सोरेन ने राज्यपाल के समक्ष सीएम बनने की पेशकश की है। उन्होंने राज्यपाल को विधायकों से प्राप्त समर्थन पत्र भी सौंपा है। कुछ देर पहले ही चंपई सोरेन राजभवन पहुंचे। उनके साथ में हेमंत सोरेन समेत अन्य वरीय नेता भी मौजूद रहे। बता दें, सात जुलाई को हेमंत सोरेन सीएम पद की शपथ ले सकते हैं। वहीं सीपी राधाकृष्णन राजभवन पहुंचे हैं और राजभवन की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। वरीय पुलिस पदाधिकारी राज्यपाल को एयरपोर्ट से लेकर आए। सात बजकर तीस मिनट पर चंपई सोरेन इस्तीफा सौंपने आए। उनके साथ में हेमंत सोरेन भी मौजूद रहे। बता दें, हेमंत सोरेन चंपई सोरेन के त्याग पत्र के बाद सरकार बनाने का दावा पेश किए। वहीं गठबंधन के विधायकों ने उन्हें आम सहमति से अपना नेता चुन लिया है। हालांकि विविधता घोषणा की प्रतीक्षा है। हेमंत सोरेन की रांची में इंडिया के विधायकों के साथ मीटिंग पूरी हो चुकी है। जानकारी के मुताबिक हेमंत सोरेन एक बार फिर झारखंड के मुख्यमंत्री बनेंगे। हेमंत सोरेन के सीएम बनने पर बाबूलाल बोले, सत्ता पर एकाधिकार मानता है शिबू सोरेन परिवार। झारखंड में सियासी उठापटक के बीच बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सोरेन परिवार के ऊपर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने शिबू सोरेन परिवार पर आरोप लगाया है कि इनके परिवार के बाहर के आदिवासी केवल काम चलाऊ हैं। सोरेन परिवार अपने राजनीतिक फायदे के इस्तेमाल के बाद दूध से मक्खी की तरह उठाकर बाहर कर देंगे। दरअसल राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि झारखंड की सत्ता में फिर से बदलाव होने वाला है। हेमंत सोरेन के जेल से बाहर आने के बाद चर्चा है कि वह फिर से मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ले सकते हैं। वहीं बाबूलाल मरांडी ने सोरेन परिवार पर कटाक्ष करते हुए कहा है कि सीएम चंपई सोरेन को बार बार अपमानित किया। उन्होंने विधायक दल की बैठक का जिक्र करते हुए कहा है कि सीएम चंपई को विधायक दल के नेता हैं और उन्हें किनारे बिठाया गया है। चंपई सोरेन के कार्यकाल में 200 यूनिट बिजली सहित कई बड़े फैसले। हेमंत सोरेन के रिहा होने के बाद से ही झारखंड में सियासी पारा तेज है। पूर्व मुख्यमंत्री के जेल से बाहर आने के बाद बुधवार को सत्ताधारी दलों की पहली बैठक बुलाई गई, जिसमें हेमंत सोरेन को फिर से विधायक दल के नेता चुनने का फैसला लिया गया है। ऐसे में चंपई सोरेन सरकार ने अब तक पाँच माह के कार्यकाल में क्या क्या बड़े फैसले लिए, आपको बता दें, सीएम चंपई सोरेन ने बिहार की तरह झारखंड में भी जातीय सर्वेक्षण के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। वहीं झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कुछ दिन पूर्व ही बिजली बिल माफी को लेकर ही बड़ा फैसला लिया है। उन्होंने हर माह 200 यूनिट बिजली मुफ्त करने की घोषणा कर दी है। वहीं आयुष्मान भारत योजना से वंचित लाभुकों के लिए मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य सुरक्षा योजना की शुरुआत की है। इसके तहत 33 लाख लोग लाभान्वित होंगे। वहीं बहन बेटी मई कोई प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की गई। इसके तहत इक्कीस से पचास वर्ष की महिलाओं के बैंक खाते में एक एक हजार रुपये की सहायता राशि हस्तांतरित की जाएंगी। वहीं मुख्यमंत्री अस्पताल संचालन योजना के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी गई है। उसके साथ ही कुछ माह पहले ही अबुआ आवास योजना की शुरुआत की गई। इसके तहत साढ़े चार लाख लाभुकों को तीन कमरे का आवास दिया जाएगा। सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन जारी। सहायक पुलिसकर्मियों का धरना प्रदर्शन दूसरे दिन बुधवार को भी मोराबादी मैदान में जारी रहा। दूसरे दिन सहायक पुलिसकर्मियों ने अपनी मांगों के समर्थन में जमकर प्रदर्शन किया। सरकार के खिलाफ खूब नारेबाजी की। आंदोलन कर रहे पुलिसकर्मियों ने कहा है कि जब तक सरकार उनकी मांगों को पूरा नहीं करती तब तक वे आंदोलन जारी रखेंगे। विवेकानंद ने बताया है कि पूर्व विधायक बंधु तिर्की और मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने 2020 और 21 को आश्वासन दिया था कि उनकी मांगों को हर हाल में पूरा किया जाएगा, मगर उनका आश्वासन झूठा निकला। सहायक पुलिसकर्मियों को 2017 से लेकर 2018 तक दस हजार मानदेय के अलावा कुछ नहीं दिया गया है। बांग्लादेशी घुसपैठिए पर राज्य सरकार से दो हफ्ते में मांगी progress report. Jharkhand high court के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ में संताल परगना क्षेत्र में बांग्लादेशी घुसपैठी पर रोक लगाने की मांग को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने संताल प्रमंडल के सभी उपायुक्तों को आपसी सामंजस्य से बांग्लादेश से आने वाले घुसपैठियों को चिन्हित कर वापस भेजने की कार्ययोजना तैयार करने को कहा है। अदालत ने मौखिक रूप से राज्य सरकार से कहा है कि बांग्लादेशी घुसपैठिए आपकी जमीन पर रह रहे हैं एवं तमाम सुविधा उठा रहे हैं, इनको चिन्हित करना होगा और इन्हें वापस बांग्लादेश भेजना होगा। अदालत ने सरकार से दो सप्ताह के अंदर प्रगति रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। चंपई सोरेन को सीएम पद से हटाए जाने पर बीजेपी और आजसू हुए हमलावर। राज्य में झामुमो गठबंधन सरकार के नेतृत्व परिवर्तन की भारतीय जनता पार्टी ने निंदा की है। असम के मुख्यमंत्री और झारखंड के सह चुनाव प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने इंटरनेट मीडिया एक्स पर लिखा है कि झारखंड में झामुमो एवं कांग्रेस द्वारा एक वरिष्ठ आदिवासी नेता को मुख्यमंत्री पद से हटाया जाना अत्यंत दुखद है। मुझे यकीन है कि झारखंड की जनता इस फैसले की कड़ी निंदा करेगी और इसे दृढ़ता से खारिज करेगी। वहीं नेता प्रतिपक्ष झारखंड विधानसभा अमर कुमार बाउरी ने अपना एक्स अकाउंट पर लिखा है कि चंपई सोरेन जैसे वरिष्ठ नेता के साथ सोरेन परिवार का यह व्यवहार बहुत शर्मनाक और निंदनीय है। अब झारखंड के चुनाव में कुछ महीने ही बचे हैं, लेकिन सोरेन परिवार को सत्ता की ऐसी बेकरारी है कि वे इससे एक दिन भी दूर नहीं रह सकते हैं। सीएम पद से हटने के बाद चंपई सोरेन को क्या मिलेगा? झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन तीसरी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बनेंगे और इसकी तैयारी कर ली गई है। महागठबंधन की ओर से विधायक दल का नेता हेमंत सोरेन को चुन लिया गया है और इसकी सूचना राजभवन को भी दे दी गई है। ऐसे में राजभवन को भेजे गए पत्र में सात जुलाई को शपथ ग्रहण कराए जाने का आग्रह किया गया है। शपथ ग्रहण में एक साथ सभी मंत्री शपथ लेंगे। कार्यक्रम के आयोजन को लेकर राजभवन से आग्रह किया गया है कि मोराबादी मैदान शपथ ग्रहण का आयोजन हो। गुरुवार तक तिथियां स्पष्ट हो जाएगी। सूत्रों के अनुसार कैबिनेट में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन नहीं होंगे।
उन्हें गठबंधन में कोई अहम ज़िम्मेदारी दी जाएगी। इसके अलावा वर्तमान में जितने भी मंत्री हैं, उन सभी को एक साथ शपथ दिलाया जाएगा। Jharkhand में पाँच दिन बाद धीमा पड़ सकता है मानसून। राजधानी में अगले दो दिन मानसून के घने बादल छाए रहेंगे। इस दौरान रांची में रुक रुक कर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। मौसम पूर्वानुमान के मुताबिक पाँच के बाद मानसून के बादल हल्के होंगे और बारिश में कमी आ सकती है। राजधानी में बुधवार को दिन के दौरान केवल एक मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि बुधवार की रात में राजधानी के विभिन्न क्षेत्रों में रुक रुक कर हल्की बारिश होती रही। पिछले 24 घंटे के दौरान तिरपन मिलीमीटर बारिश हुई है। पिछले चार दिनों से राजधानी के ऊपर बादल छाए हुए हैं। रांची में एक जून से अब तक 109.3 मिलीमीटर बारिश हुई है, जो सामान्य वर्षपात 225 मिलीमीटर से इक्यावन फ़ीसदी कम है। लोकसभा चुनाव में सबसे अधिक खर्चीले ढुल्लू महतो। लोकसभा चुनाव 2024 संपन्न हो चुका है। केंद्र में एनडीए की सरकार भी बन चुकी है। चुनाव परिणाम आने के एक माह तक भारत निर्वाचन आयोग का काम समाप्त नहीं हुआ था। अब जाकर चुनाव आयोग ने अपनी अंतिम रिपोर्ट जारी कर दी है। इसके तहत धनबाद लोकसभा सीट पर चुनाव कार्य एवं प्रचार को लेकर भाजपा प्रत्याशी और वर्तमान सांसद ढुल्लू महतो ने सबसे अधिक खर्च किया है। उन्होंने इकसठ पॉइंट नौ सात लाख रुपए इस चुनाव के दौरान खर्च किए। वहीं कांग्रेस की अनुपमा सिंह दूसरे स्थान पर हैं। उन्होंने इस चुनाव में उनचास पॉइंट एक दो लाख रुपए खर्च किए हैं, जबकि खर्च करने वाले में तीसरे स्थान पर जगदीश रवानी का नाम है। जगदीश रवानी ने चौंतीस पॉइंट तीन ज़ीरो लाख रुपए विभिन्न चुनाव कार्यों के लिए लगाया है। गिरिडीह में भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद। गिरिडीह में पुलिस ने एक बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया है। पुलिस ने विस्फोटक के साथ एक व्यक्ति को ज़िले के खुखरा थाना की पुलिस ने गिरफ़्तार किया है। सभी विस्फोटक को पुलिस ने जब्त करते हुए व्यक्ति सिराज अंसारी उर्फ़ सिराजुद्दीन अंसारी को गिरफ़्तार कर बुधवार को उसे जेल भेज दिया है। इस मामले में कांड संख्या चौदह बाई दो हज़ार चौबीस के तहत मामला दर्ज किया गया। आरोपी सिराज अंसारी ने खुद पर लगे सभी आरोपों से इनकार करते हुए कहा है कि वह कुआँ खुदाई में पत्थर निकाले जाने के कारण इस विस्फोटकों को लगाया गया था ताकि पत्थर को ब्लास्ट किया जा सके। इधर अधिक मात्रा में विस्फोटक मिलने से प्रशासन रेस हो गया है और पुलिस ने उक्त कार्रवाई की है। Jharkhand हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए justice B R Sarangi. Justice B R Sarangi Jharkhand high court के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं। 28 दिसंबर 2023 से Jharkhand उच्च न्यायालय में चीफ जस्टिस का पद रिक्त था। 27 दिसंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम द्वारा की गई सिफारिश के बाद उड़ीसा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश justice doctor B R Sarangi को Jharkhand हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। बता दें, Jharkhand हाईकोर्ट में 28 दिसंबर 2023 से चीफ जस्टिस का पद रिक्त था। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय मिश्रा के सेवानिवृत्त होने के बाद जस्टिस एस चंद्रशेखर को हाईकोर्ट का एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाया गया था। अब उड़ीसा हाईकोर्ट के जस्टिस बी आर सारंगी को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है।
मांदर को मिलेगा जीआई टैग। असम के बिहू ढोल की तरह झारखंड का पारंपरिक वाद्य यंत्र मांदर भी जीआई टैग पाने की कतार में खड़ा है। इसके लिए गुमला जिला प्रशासन चेन्नई स्थित जीआई टैग सेंटर में आवेदन भी कर चुका है। यह पूरी कवायद 2023 में गुमला के तत्कालीन डीसी सुशांत गौरव ने शुरू की थी। मौजूदा डीसी कर्ण सत्यार्थी इसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। संभवतः इसी वर्ष मांदर को जीआई टैग हासिल हो जाएगा। इसके बाद इस वाद्य यंत्र पर झारखंड का एकाधिकार हो जाएगा। साथ ही गुमला के रायडीह प्रखंड के जरजट्टा गांव को बतौर मांदर प्रोड्यूसर कंपनी के रूप में पहचान भी मिलेगी। गढ़वा में प्रेमी जोड़े के साथ मारपीट में शामिल चार लोग गिरफ्तार। गढ़वा जिले के नगर उंटारी थाना क्षेत्र के बिलासपुर गांव में विवाहित महिला एवं उसके कथित प्रेमी को आपत्तिजनक स्थिति में देख लोगों ने पकड़कर जमकर पिटाई की थी। इस कांड का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इस घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए नगर उंटारी थाना में मामला दर्ज कर लिया और मामले में चार आरोपी युवकों को अरेस्ट कर लिया है। बताया जा रहा है कि जिले के नगर उंटारी थाना क्षेत्र के बिलासपुर गांव में विवाहित महिला एवं उसके कथित प्रेमी का पिटाई कांड का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। इसके बाद मामला तूल पकड़ता देख पुलिस एक्शन आ गई है। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस ने नगर उंटारी थाने में प्राथमिकी दर्ज कर पिटाई करने के मामले में चार आरोपी व्यक्ति को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। 4 जुलाई से वाहन चेकिंग अभियान एक बार फिर से लातेहार जिले में सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया जाएगा। विगत कुछ महीने से जिले में सड़क दुर्घटनाओं में बेतहाशा वृद्धि हुई है। इसे देखते हुए पुलिस प्रशासन ने सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाने का निर्णय लिया है। एसपी अंजनी अंजन ने यह जानकारी पुलिस मुख्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में दी है। उन्होंने बताया है कि जिले में सड़क दुर्घटना के मामले में कमी लाने के उद्देश्य से एक बार फिर से सघन वाहन चेकिंग अभियान शुरू किया जा रहा है। गुरुवार से जिले के सभी थाना क्षेत्र में पुलिस की टीम और परिवहन विभाग के द्वारा वाहन चेकिंग अभियान चलाया जाएगा। इसे लेकर एसपी ने बुधवार को जिले के पुलिस अधिकारियों और परिवहन विभाग के अधिकारियों के साथ मीटिंग भी की है। चाईबासा में दो दिवसीय भर्ती कैंप आज से शुरू। राज्य के शिक्षित बेरोजगार युवाओं को निजी क्षेत्र के प्रतिष्ठानों में नियोजन प्राप्त करने का अवसर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग जिला नियोजनालय चाईबासा द्वारा दो दिवसीय भर्ती कैंप का गुरुवार और शुक्रवार को आयोजन करेगा। भर्ती कैंप सुबह दस बजे से लेकर दोपहर तीन बजे तक सरकारी आईटीआई चाईबासा परिसर में किया जाना है। जिला नियोजन पदाधिकारी आलोक कुमार तोपनो ने भर्ती कैंप के संदर्भ में बताया है कि कुल दो सौ बावन पदों के लिए साक्षात्कार होगा। इसमें सिंहभूम प्रमंडल के चार नियोजकों ने उपस्थिति होने की सहमति दी है। धन्यवाद।